हेलो दोस्तों, welcome to the civil service dream channel. दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा supreme court. Supreme court जो है दोस्तों, हम इंडिया में आर्टिकल संविधान जो है वो 124 से लेके एक में दिया हुआ है। सिंगल सिस्टम ऑफ कोर्ट है, यानी कहने का ये मतलब है कि हमारे यहाँ स्टेट वाइज अलग अलग डिवीजन नहीं है कोर्ट्स के। हमारे यहाँ कोर्ट्स जो है इंटरलिंक्ड है, कनेक्टेड है, ठीक है। तो दोस्तों अमेरिका के जो कॉन्स्टिट्यूशन है वहाँ से हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, यानी कि इंडिया जो इंडिया का जो संविधान है, उन्होंने हम बनाया है इंटीग्रेटेड, यानी कि जुड़ा हुआ एक जुडिशियल सिस्टम, जिसमें कि supreme court सबसे टॉप पे होता है और उसके नीचे होता है हाई कोर्ट। और दोस्तों हाई कोर्ट के नीचे भी होता है कि एक सबॉर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं, जिसमें कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स आते हैं और फिर दूसरे छोटे छोटे कोर्ट्स आते हैं, ठीक है। ये जो सिंगल सिस्टम ऑफ कोर्ट है, यानी कि दोस्तों जो एक सिंगल सिस्टम एक हायरार्की एक जुड़ा हुआ लिंक है, तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से हमने ये चीज़ लिया था कि हमें एक ऐसा कोर्ट बनाना चाहिए, ठीक है, जो कि सेंट्रल लॉ के और स्टेट लॉ के कानून को इन्फोर्स करें, दोनों को देख लें। ऐसा नहीं है कि हाई कोर्ट स्टेट को देखता है और supreme court जो है वो सेंट्रल को देखता है, ठीक है। कोर्ट्स की हायरार्की है, कोर्ट्स जो होते हैं वो अपने इंडिपेंडेंट लेवल पे काम करते हैं, उसमें कोई सरकार का कोई उसमें इन्फ्लुएंस यहाँ नहीं होता। दोस्तों supreme court जो इंडिया में था वो इनॉग्रेट किया गया था 28 जनवरी 1950 में, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आ, मैं आपको बता दूं कि आर्टिकल 124 से लेके एक पार्ट फाइव में हमारे संविधान में जो supreme court के ऑर्गेनाइजेशन, इंडिपेंडेंस, इनकी जुरिस्डिक्शन पावर क्या है, प्रोसीजर्स क्या है, ये सारी बातें बताई गई हैं। और पार्लियामेंट जो है उनको ऑथराइज़ किया गया है कि आप उनको रेगुलेट करें। दोस्तों अगर अपॉइंटमेंट की बात करें कि supreme court के जजेस को अपॉइंट कौन करता है, तो ये प्रेसिडेंट करते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट जो है वो जजेस को अपॉइंट करते हैं, even chief justice of India को भी अपॉइंट करते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है, तो अभी अरविंद बोबडे हैं। दोस्तों अगर मतलब कि जब जजेस को जब सुप्रीम अपॉइंट करना हो, एक हो गए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, एक हो गए जज, तो जब जज को अपॉइंट करना होगा तो president chief justice of India से एक बार कंसल्ट जरूर करेंगे, ठीक है। और अगर दोस्तों चीफ जस्टिस को अपॉइंटमेंट करनी होगी तो कभी भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो बनेंगे वो supreme court के जो सीनियर मोस्ट जज होंगे, ठीक है, जो काफ़ी ज़्यादा सीनियर होंगे, जो सबसे सीनियर होंगे, बड़े होंगे अपने पोस्ट में, एज में नहीं अपने पोस्ट में, तो उनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाएगा। अगर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो दोस्तों आप सबसे पहली बात तो ये कि वो सिटीजन होने चाहिए इंडिया के, और सिटीजन होने चाहिए, वो जज होने चाहिए हाई कोर्ट में, वो पाँच साल के लिए जज होने चाहिए। अगर वो एडवोकेट है तो वो दस साल के लिए हाई कोर्ट में एडवोकेट होने चाहिए। और अगर प्रेसिडेंट के नज़र में ये लगता है कि वो एक डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट है, मतलब काफ़ी ज़्यादा रिनाउंड है, उनके पास बहुत नॉलेज है, वो उनको उपाधि दे दी जा सकती है supreme court के जज के लिए, तो फिर उस केस में भी कोई भी supreme court का जज हो सकता है क्वालिफाई।
दोस्तों, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि ओथ है, टेन्योर है, उनको रिमूव कैसे किया जाता है, एक्टिंग चीफ जस्टिस क्या है, एडहॉक जज क्या है, रिटायर्ड जज कौन है, ये सारी बातें हम एक एक करके समझेंगे। दोस्तों, supreme court के जज जो हैं वो ओथ लेते हैं और उनको ओथ कौन दिलाता है, वो दिलाते हैं प्रेसिडेंट। शपथ लेते हैं और वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि वो फेथ उनके, वो बियर करेंगे फेथ कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ, वो सॉवेनिटी और इंटीग्रिटी इंडिया का अपहोल्ड करेंगे, ठीक है, वो कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान और कानून को अपहोल्ड करेंगे, वो फेथफुली तरीके से और अपना पूरे, अपने पूरे बेस्ट नॉलेज और जजमेंट से अपना ड्यूटी पूरा करेंगे, बिना किसी फीवर डर के और ना ही किसी फेवर के। तो दोस्तों ये वो शपथ लेते हैं। फिर उनके टेन्योर के बारे में बताया गया है। तो संविधान ने कुछ फिक्स नहीं किया है कि supreme court के जज का क्या टेन्योर होगा, लेकिन इतना बताया गया है कि वो 65 इयर्स के एज तक वो जज रह सकते हैं, ठीक है। और अगर कुछ भी आ, उनके एज से रिलेटेड कोई भी बात आएगी तो वो पार्लियामेंट डिसाइड करेगा। दोस्तों वो रिजाइन करेंगे तो वो अपनी रिजाइनिंग किसको देंगे, प्रेसिडेंट को देंगे, और उनको हटाया जा सकता है प्रेसिडेंट के द्वारा अगर पार्लियामेंट ने रिकमेंडेशन करते हैं तो। दोस्तों प्रेसिडेंट जो है वो हटाते हैं supreme court के जज को, तो वो एक प्रोसेस होता है जजेस इंक्वायरी एक्ट 1968 के तहत, उसमें बताई गई है कि किस तरीके से रिमूव की जाएगी एक जज को। दोस्तों इसे बताया गया है, इसको इम्पीचमेंट का प्रोसेस कहते हैं, ठीक है। जो एक मोशन पहले है कि एक उनको हटाने के लिए एक मोशन लाया जाएगा जिसमें कि 100 मेंबर्स के द्वारा उसको साइन किया जाएगा लोकसभा में और 50 मेंबर के द्वारा साइन किया जाएगा राज्यसभा में, ठीक है। उसके बाद उनको स्पीकर या चेयरमैन को दिया जाएगा, यानी कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर को दिया जाएगा। स्पीकर या चेयरमैन है फिर उसको एडमिट करते हैं या फिर वो रिफ्यूज़ करते हैं। अगर वो एडमिट कर लेते हैं तो स्पीकर या चेयरमैन जो है उसके लिए तीन कमेटी बनाते हैं, तीन मेंबर कमेटी बनाते हैं। ये पूरे चार्जेस जो एलिगेशंस लगी हुई है जज पे उसको इंक्वायरी करने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए। कमेटी जो होगी वो चीफ जस्टिस की होगी या फिर कोई supreme court का जज होगा। चीफ जस्टिस होंगे हाई कोर्ट के और एक डिस्टिंग्विश जूरिस्ट होंगे। अगर कमेटी को लगता है कि जज ने गिल्टी की है, मतलब कि जज की गलती है, मिसबिहेवियर किया है उन्होंने और उनकी सफरिंग है फ्रॉम एन इनकैपेसिटी, मतलब कि उन्होंने चीज़ों को संविधान के अगेंस्ट के काम किया है, तो वहाँ पे ठीक है मोशन को कंसिडर किया जाएगा। और जब दोनों हाउस के द्वारा स्पेशल मेजॉरिटी से पास कर दिया जाएगा, स्पेशल मेजॉरिटी यानी कि दोस्तों टू थर्ड मेंबर्स यानी कि साठ परसेंट से ज़्यादा लोगों ने उसे पास किया हो, ठीक है, तो उसके बाद क्या है कि दोस्तों वहाँ पे जो है प्रेसिडेंट एसेंट देंगे अपना और फिर फाइनली जो है जज रिमूव हो जाएंगे। इंटरेस्टिंग बात यह है दोस्तों कि आज तक कभी भी कोई जज supreme court का इम्पीच नहीं हुआ है, ठीक है। हाँ, एलिगेशंस लगे हैं मोशन लाया गया है हाउस में, लेकिन आज तक कोई इम्पीच फाइनल प्रोसेस में आके कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें रुक जाती है। नेक्स्ट दोस्तों, acting chief justice. Acting chief justice कौन है? प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करते हैं एक जज को supreme court का। वो कहते हैं कि आप acting chief justice of India का काम कर सकते हैं। जब चीफ जस्टिस इंडिया के वैकेंट होते हैं या फिर वो टेम्प्रेरी तरीके से एबसेंट होते हैं या फिर वो अपने ड्यूटी ऑफिस में परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, तो वहाँ पे प्रेसिडेंट जो है एक एक्टिंग चीफ जस्टिस ले आते हैं। एडहॉक का जजेस का मतलब होता है दोस्तों कि कब जब कभी कोरम, जो परमानेंट जजेस के कोरम में कमी हो जाती है सेशन को पूरा करने के लिए, तो वहाँ पे जो चीफ जस्टिस है इंडिया के, वो एक हाई कोर्ट से जज ले आते हैं एडहॉक जज बना के उनको supreme court में। होता है ना, एडहॉक का मतलब होता है टेम्प्रेरी, तो वहाँ पे टेम्प्रेरी बेसिस पे एक हाई कोर्ट के जज को supreme court में ले आया जाता है जब लगता है कि और जजेस की ज़रूरत है। वो chief justice of India, chief justice जो हाई कोर्ट के हैं उनसे कंसल्ट करके ऐसा करते हैं और पहले प्रेसिडेंट से कंसल्ट करके ऐसा करेंगे। दोस्तों रिटायर्ड जजेस का मतलब है कि किसी भी टाइम पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं supreme court के जज को रिटायर्ड के लिए, ठीक है, या वो supreme court के हो या फिर वो हाई कोर्ट के हो। दोस्तों अगर मैं बात करूँ इंडिपेंडेंस supreme court की, तो इंडिपेंडेंस भी है, जैसे कि जो अपॉइंटमेंट का मोड होता है वो जज खुद करते हैं, ठीक है। जो प्रेसिडेंट होते हैं वो अपॉइंट करते हैं, लेकिन वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से कंसल्ट से करते हैं, ठीक है। दोस्तों सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर है, जो जज है supreme court को एक उनको सिक्योरिटी दी जाती है टेन्योर का। ऐसा बहुत आसान नहीं होता कि प्रेसिडेंट के द्वारा उनको ऐसे ही रिमूव कर दिया जाए। एक ग्राउंड कॉन्स्टिट्यूशन हमारे संविधान में एक ग्राउंड और एक पूरा प्रोसेस दिया हुआ है, किस प्रोसेस के तहत ही आप किसी भी supreme court के जज को हटा सकते हैं। फिक्स सर्विस कंडीशंस है जिसमें कि salary allowances, privileges, leave, pension जजेस की supreme court की वो टाइम टू टाइम पार्लियामेंट के द्वारा चेक किया जाता है, डिटरमाइन किया जाता है कि कितना देना चाहिए। कभी भी कोई भी सैलरी जो है कम नहीं किया जाएगा। एक्सपेंस चार्ज कंसोलिडेटेड फंड से दी जाती है, यानी कि उस पर वोटिंग नहीं होती है। और जो कंडक्ट होते हैं जजेस के दोस्तों वो भी डिस्कस नहीं किया जाता है जनरल मैनर में, ठीक है। दोस्तों प्रैक्टिस जो है रिटायरमेंट के बाद वो के बाद वो बैन है, तो इसीलिए यहाँ भी इंडिपेंडेंस है, क्योंकि अगर मान लो कि कोई जज ने ऐसी कोई गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ कुछ ऐसा या गवर्नमेंट की पॉलिसी के ख़िलाफ़ कुछ ऐसा वो बात कहते हैं तो उनको ऐसा डर नहीं रहेगा कि रिटायरमेंट के बाद उनको जॉब नहीं मिलेगी, ठीक है। तो power to punish for its contempt, quasi judicial body का भी काम करता है जुडिशरी, उनको अपने कंटेम्प्ट को जो भी गलत करेगा हाउसेस में, कोर्ट में, ठीक है, तो वहाँ पे जो है उनको सज़ा देने का पूरा पूरा प्रावधान दिया गया है। फ्रीडम टू अपॉइंट स्टाफ, अपने स्टाफ को ये खुद अपॉइंट करते हैं, इनकी जुरिस्डिक्शन को कम नहीं किया जा सकता है।
और ये एग्जीक्यूटिव से अलग है। तो कुछ पॉइंट है जो कि बताता है कि supreme court की क्या इंडिपेंडेंस है। दोस्तों जहाँ तक बात jurisdiction and powers of supreme court का है तो ये काफ़ी डिटेल का टॉपिक है, तो ये मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में कवर करूँगी। एक और टॉपिक यहाँ रह गया है, वो है मैं बता दूँ सीट, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, supreme court के सीट के बारे में। अभी आपको पता है कि संविधान में है बताया गया है कि दिल्ली जो है वो सीट है supreme court का, लेकिन ये ऑथराइज़ कर सकते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कि वो दूसरे प्लेस को भी supreme court के द्वारा आ, कोई ब्रांच होता है ना कि मतलब एक यहाँ भी supreme court होना चाहिए। जैसे कि बात की जा रही थी कि आ, एक साउथ इंडिया में भी एक supreme court का ब्रांच होना चाहिए, जिसमें कि ताकि जस्टिस जो है वो ईजिली एक्सेसिबल हो जाए। तो दोस्तों यहाँ पे है कि आ, साउथ इंडिया से जिसको पिटिशन फाइल करना होगा supreme court में तो उसको काफ़ी दूर का डिस्टेंस तय करके आना पड़ता है। तो इसीलिए इस पे भी विचार हो रहा है और होता रहा है कि एक जो supreme court का एक ब्रांच है वो एक साउथ इंडिया में भी ओपन कर दी जाए। ठीक है, तो अभी इस पर कुछ खास डिटेल्स से बात नहीं होती। तो ये एक बेसिक था आपको supreme court के बारे में, बाकी इसके जुरिस्डिक्शन को मैं आपको डिटेल्स में डिस्कस करूँगी। तो आज के लेक्चर में इतना ही दोस्तों, thank you.